एक बार एक गाउं में दो दोस रहते थे उनके नाम थे नेकी राम और फेकु राम नेकी राम बहुत ही नम्र और दयालू था जबकि फेकु राम बहुत ही मतलबी और जूटा था एक दिन दोनों दोस पैसा कमाने शहर निकले उन लोगों ने बहुत मेहनत किये और कम समय में उन्होंने बहुत पैसा कमाया जैसे ही वो गाउं जाने के लिए निकले फेकु राम के मन में एक विचार आया क्योंना हम अपना धन इस पेड़ के खोकले में चुपा दे और जब हम दोनों सुभा लोटेंगे तो सारा धन अपने साथ ले जाएंगे नेकी राम तयार हो गए और दोनों अपना सामान छिपा कर गाउं की ओर निकल पड़े फेकु राम आधी रात को जंगल पहुँचे और सारा धन चुरा लिया दूसरी दिन जब दोनों दोस धन लेने जंगल पहुँचे तो उन्हें कुछ नहीं मिला तुम ने मेरा पैसा चुराया है पर मेरे पास नहीं है मेरा पैसा भी चौरी हो गया है नेकी राम ने चोरी से इंकार किया पर भेकू राम उसे सरपंच के पास ले गया और बुला ये चोर है मेरी मदद कीजिए हमने धन जो छुपा रखा था वो इसने चुरा लिया है तुम ये कैसे कह सकते हो? मेरे पास इसका सिर्फ एक सुबूत है और वो कौन है? वो देवदूत जो उस पेड में रहते हैं हमें उनसे पूछना चाहिए सब लोग पेड के पास पहुरे और फेकू राम जोर से बोला ओ इस पेड में रहने वाले देवदूत? क्रपया बताईए कल रात क्या हुआ था? नेकी राम कल रात यहां आया था और सारा धन जो यहां रखा था चुरा कर ले गया हुआ नेकी राम भोचकार आए गया और बोला अरे बेवकू पेड मैं तुम्हें सबक सिखा के रहूँगा यह कहते हुए नेकी राम ने लक्री के छोटे छोटे टुकडे इकटा करना शुरू कर दिया और पेड के चारो तरब पिछा दिया और उनमें आग लगा दी कुछ ही देल में फेकू राम के पिताजी चीकते हुए वहां से बाहर निकले दाओं के सरपंच ने उनसे पूछा तुमने ऐसा क्यों किया मेरे बेटे ने मुझे यहां छुपने को कहा और कहा कि कहना कि नेकी राम सारा धन चुरा कर ले गया दरसल धन मेरे बेटे फेकू राम ने चुराया है सरपंच ने फेकू राम को सजा दे और नेकी राम को धन लाटा दिया शिक्षा सत्यकी हमेशा जीत होती है